Hello friends, cooking with Shakti में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक और नई रेसिपी लेकर आई हूँ। ये है दोस्तों Mango shrikhand. हम बाज़ार का प्रिजर्वेटिव डब्बा बंद श्रीखंड खाते हैं। आइए मैं इसे घर में ही बताती हूँ ये कैसे बनाया जाता है। मैंगो का सीज़न है, मैंगो आ रहे हैं। अगर मैंगो नहीं आ रहे तो भी कोई बात नहीं, जो प्रिजर्वेटिव मैंगो आता है उससे आप बना लीजिए। तो हम कम प्रिजर्वेटिव यूज़ करेंगे ऐसा सोचकर दही तो फ्रेश है, आप बना सकते हैं। लेकिन आज मैंने ये फ्रेश मैंगो से ही बनाया है। आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए घर का ताज़ा जमा हुआ दही है, बस एक दिन का दही है दोस्तों, एकदम मीठा दही होना चाहिए। आप देख सकते हैं कितना अच्छा जमा हुआ है। घर का जमा है इसीलिए इतना टाइट नहीं है, बट हम इसे हैंग कर्ड बनाना है। एक बर्तन में मैंने एक सफ़ेद कपड़ा बिछाया कॉटन का, उसमें अपना दही डाल दिया और दोस्तों हमें इसे दो घंटे के लिए हैंग कर देना है, जिससे सारा पानी इसका निकल जाएगा और एकदम गाढ़ा दही रह जाएगा। दो घंटे काफ़ी हैं इसका पानी निकालने के लिए। आप देख सकते हैं मैंने इसे किस तरह बाँध दिया था और सारा पानी नीचे आ गया। इस पानी को हमें वेस्ट नहीं करते हैं, हम सब्जी में आटा लगाने में इसे यूज़ कर सकते हैं। दो घंटे बाद दोस्तों मेरा हैंग कर्ड रेडी है। सबसे पहले मैंने एक बर्तन में अपना जो हैंग कर्ड था दो चम्मच वो ले लिया। जितना हैंग कर्ड था उसका आधा यानी एक चम्मच पिसा हुआ शक्कर ले लिया है। अगर आप बाज़ार का रेडीमेड शक्कर यूज़ करते हैं वो भी कर सकते हैं। अच्छे से दोस्तों मैंने इसे चलाया है, एकदम स्मूथ बनाना है। श्रीखंड की सारी मेहनत यही होती है कि हमें एकदम स्मूथ इसे बनाना होता है। लगभग छः से आठ मिनट तक आप इसे फेंट कर स्मूथ बना लीजिए। मिक्सी में नहीं दोस्तों, सिर्फ हाथों की सहायता से इसे स्मूथ करना रहता है। दो आम हैं, आप देख सकते हैं एकदम मीठे अच्छे वाले आम हैं। इन्हें मैंने छील कर इसका पल्प निकाल लिया है। पल्प दो आमों का निकल चुका है। आप अगर ज़्यादा खट्टा पसंद करते हैं तो आम के पल्प की मात्रा बढ़ा सकते हैं। पल्प को मैंने मिक्सी के जार में डाला और एकदम स्मूथ बैटर रेडी कर लिया। सिर्फ पल्प को दोस्तों हमें डालना है, हमारे दही को नहीं डालना है। अब मेरा जो पल्प था वो मैंने अपने हैंग कर्ड और शक्कर वाले पेस्ट में डाल दिया है। जितनी हमारी शक्कर और कर्ड की क्वांटिटी है उतना ही हम मैंगो का पल्प डालेंगे। आप मात्रा का ध्यान रखिए। अच्छे से इसको चलाया और एक पाँच मिनट तक इसको फेंटा है। फेंटने के बाद आप देख सकते हैं कितना स्मूथ एकदम बैटर रेडी हो चुका है श्रीखंड का। इसे दोस्तों हम ऊपर से गार्निशिंग करके ड्राई फ्रूट से सजा देंगे। इसमें थोड़ा सा इलायची का पाउडर भी ऐड कर दीजिए। घर का बना हुआ Mango shrikhand दोस्तों बनके तैयार है। फ्रिज में डब्बे में बंद कर दीजिए। चार से पाँच दिन तक कुछ भी इसका नहीं बिगड़ता है। बहुत टेस्टी लगता है। इसे आप चपाती के साथ ऐसे ही खा सकते हैं। बहुत हेल्दी रेसिपी है। बच्चों को दीजिए। गर्मी का मौसम आने वाला है, ठंडा ठंडा श्रीखंड जो है बहुत अच्छा लगता है। घर का बना हुआ फ्रेश श्रीखंड खाने से दोस्तों प्रिजर्वेटिव खाना तो ठीक नहीं है, इसीलिए आप घर का बनाइए। आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। दोस्तों आपके टीनेज बच्चे हैं, उनको कुकिंग में इंटरेस्ट नहीं है तो आप उनको मेरा चैनल सब्सक्राइब करवा दीजिए। वो भी धीरे धीरे देख देख कर कुकिंग सीख जाएँगे। बच्चे देख देख कर बहुत जल्दी सीखते हैं। मैं अगली बार फिर मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you.